देखिए भाई क्वेश्चन ये करें कि एन एक सामने एक नंबर से अगर एन को 102 से डिवाइड किया जाता है तो रिमाइंडर क्या बचेगा। काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है। सबसे पहले रिमाइंडर थ्योरम होता क्या है? रिमाइंडर थ्योरम ये क्या होता है, जैसे मैंने आपके पास एक नंबर लिखा दो से ही एक बटे तीन, हम आपसे बोले कि इसको आप कैसे पढ़ते हो, पढ़ते हो टू से ही एक बटे तीन को, दो से ही एक बटे तीन को आप कैसे पढ़ते हो। तो देखो इनमें क्या होता है, ये इनमें हम बोलेंगे रिमाइंडर किसको बोलेंगे भाई, तो रिमाइंडर आप बोलोगे कि जो एक है ना ये, इसको आप रिमाइंडर बोलोगे। क्यों? क्योंकि दो से इसमें मल्टीप्लाई करोगे, इसमें एक जोड़ोगे तो ये वैल्यू जो आएगी कितनी आएगी, सात आएगी, और सात को तीन से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर एक आएगा। यानी कि जो ऊपर वाली संख्या हमेशा क्या होती है, रिमाइंडर होती है, और जिसे हम भाग दे रहते हो ना वो संख्या हमेशा बड़ी होती है रिमाइंडर से। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि जो जो संख्या से हम भाग लगाएंगे ना वो संख्या छोटी होगी, और जो रिमाइंडर बचेगा ना जिस संख्या से भाग लगा रहे हैं वो संख्या उससे भी छोटी होगी। कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो नंबर्स आएगा उसको 102 से भाग लगाएंगे तो इसका जो शेषफल आएगा 102 से हमेशा छोटा आएगा। अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, दो क्वेश्चन काफ़ी कैलकुलेटिव मुझे दिख रहा है। अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि 102 से इन सभी नंबर्स को डिवाइड करना है तो सबसे पहले 24 को मैं लिख सकता हूँ, इसको 24 का स्क्वायर इंटू चौबीस मैं लिख सकता हूँ इसको, इसी तरीके से इसको भी लिख सकता हूँ, इसको भी और इसको भी। ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अगर मैं इसको लिखूँ, ठीक है भाई, इसको मैं लिख सकता हूँ कि इसको 24 का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर इंटू चौबीस, फिर उसी तरीके से मैं 25 का स्क्वायर छः सौ पच्चीस इंटू पच्चीस, देन उसी तरीके से 26 का स्क्वायर छः सौ छिहत्तर इंटू ट्वेंटी सिक्स, देन उसी तरीके से सत्ताईस का स्क्वायर सात सौ उनतीस इंटू सत्ताईस, और सबको एक सौ दो से हमें डिवाइड करना है। अब मैं आपसे ये बोलूँ भाई कि अगर मैं 102 से 506 को 576 को डिवाइड करता हूँ, या फिर मैं आपसे इस, एक ऐसा समझाता हूँ, जैसे कि मान मान चलो आपके पास छिहत्तर है इंटू पैंतीस है और आपके पास चौंतीस है, ठीक है, और इसे आपको डिवाइड करना है किससे, पाँच से डिवाइड करना है या फिर छः से डिवाइड करना है, मान लो छः से, तो छः से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या आपको निकल कर आएगा। अगर एक बार छिहत्तर को छः से डिवाइड करो, छिहत्तर को जब छः से डिवाइड करोगे तो भाई रिमाइंडर यहाँ पर क्या निकल कर आएगा, यहाँ पर जो रिमाइंडर निकल कर आएगा भाई चार निकल कर आएगा। यहाँ पर रिमाइंडर क्या निकल कर आएगा, चार निकल कर आएगा। छः को जब पैंतीस से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या निकल कर आएगा, पाँच निकल कर आएगा, प्लस का रिमाइंडर है। जब इसको हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर जो रिमाइंडर आएगा प्लस का फोर आएगा, ठीक है। तो क्या था, four into five into four ये आया था बटे में छः। अब इसको करें पंचों का बीस, बीस चौका कितना होता है अस्सी बटे छः, और अस्सी बटे छः को जब डिवाइड करोगे तो ये भाई यहाँ पर जो रिमाइंडर निकल कर आएगा, जो यहाँ पर रिमाइंडर निकल कर आएगा कितना आएगा आपका, छः कम छः, दो छः तीन अठारह, यानी तिरछा अठहत्तर, यानी कि यहाँ पर रिमाइंडर निकल कर आएगा दो। तो हम कह सकते हैं कि सेवेंटी सिक्स, थर्टी फाइव और थर्टी फोर इन तीनों को मल्टीप्लाई करने के बाद और उसको हम छः से डिवाइड करेंगे तो जो हमारा रिमाइंडर निकल कर आएगा छः निकल कर आएगा। तो इसी कंसेप्ट में हम इस क्वेश्चन को करने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पर 102 को मैं पाँच से डिवाइड पाँच बार मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 510। तो 576 में से 510 का माइनस करेंगे यहाँ पर कितना आ जाएगा भाई 66 इंटू ट्वेंटी फोर है, मैं ऊपर लिख रहा हूँ। इसी तरीके से 625 है तो इसको छः से हम, हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा 612। 625 में से 12 को माइनस करेंगे कितना हो जाएगा तेरह इंटू पच्चीस। अगेन हम यहाँ पर, यहाँ पर भी छः बार में जाएगा, छः सौ छिहत्तर को मैं एक सौ दो से डिवाइड करूँगा तो कितने बार में जाएगा छः सौ बारह। छिहत्तर में से बारह को माइनस करेंगे कितना हो जाएगा भाई आपका sixty four into twenty six. अब यहाँ पर सात सौ उनतीस है, अगर मैं सात बार में ले जाऊँगा इसको तो सात सौ कितना हो जाएगा चौदह। तो उनतीस, सात सौ उनतीस में से सात सौ चौदह माइनस करूँगा कितना हो जाएगा पंद्रह इंटू ट्वेंटी सेवन। अगेन मैं आपसे ये बोलूँ भाई ये सिक्सटी सिक्स या ट्वेंटी फोर है, तो इनमें से मैं क्या कुछ कॉमन ले सकता हूँ। यहाँ पर भी छः है और यहाँ पर भी छः है। अगर मैं दोनों में से छः छः कॉमन ले लूँ, यानी कि हम यहाँ से छत्तीस कॉमन ले लूँ तो बीच में क्या बचेगा यहाँ से, यहाँ पर क्या बचेगा भाई ग्यारह बचेगा और यहाँ पर चार बचेगा, यानी कि हम ग्यारह प्लस चार ऐसे भी लिख सकता हूँ ना इसको, या फिर आप ऐसे समझिए भाई इनको मैं कैसे लिख सकता हूँ सिक्सटी सिक्स और ट्वेंटी फोर को। देखो भाई अगर मैं इसको लिखूँ छः इंटू इलेवन लिख सकता हूँ, इसको छः इंटू चार लिख सकता हूँ, या फिर इसको ऐसे भी आप फैक्टर कर सकते हो और आसानी से। अगर मैं इसको ऐसे फैक्टर करूँ कि सिक्सटी सिक्स इंटू ट्वेंटी और प्लस में सिक्सटी सिक्स इंटू फोर, इसको ऐसे भी मैं पेयर लगा सकता हूँ ना। इस, इस मैं एक पार्टिकुलरली एक को बता रहा हूँ, जो मेरा सोचने का आइडिया मैं वो आपको बता रहा हूँ। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ इस पूरे वैल्यू को जो sixty six into twenty four है, तो आप बोलोगे बिल्कुल यहाँ से हम सिक्सटी सिक्स को कॉमन ले सकते हैं और सिक्सटी सिक्स इंटू यहाँ पर फोर का भी कॉमन लूँगा तो यहाँ पर क्या बचेगा पाँच प्लस एक बचेगा। यानी हम कह सकते हैं कि सिक्सटी सिक्स इंटू फोर अब जब मैं यहाँ से करूँगा तो छः चौका चौबीस, छः चौका चौबीस दो छब्बीस इंटू छः हो जाएगा ये। जहाँ पर जो वैल्यू है ना उसको मैं इस तरीके से यहाँ से इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। मेरे कहने का पर्पज़ सिर्फ यही है कि इस जो वैल्यू है ना इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, ठीक है। मैं सिर्फ एक समझा रहा हूँ, बाकी को मैं जल्दी जल्दी करूँगा, फिर दोबारा से मैं समझाने का प्रयास करूँगा। भाई देखो दोबारा से मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ आपको कि इस सिक्सटी सिक्स को मैं इलेवन इंटू सिक्स भी लिख सकता हूँ और इसको मैं लिख सकता हूँ क्या सिक्स इंटू फोर भी लिख सकता हूँ, क्योंकि छः गुना चार चौबीस, ग्यारह गुना छः छियासठ। अब देखो इनमें से दोनों में से छः कॉमन आ रहा है तो छः को मैं कॉमन निकाल को, यानी कि छः को कॉमन निकाल सकता हूँ।
ठीक है, छः को मैं कॉमन निकाल सकता हूँ और यहाँ पर ग्यारह प्लस चार कितना होता है आपका, ग्यारह और चार सोलह। ये थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है मुझे क्योंकि हम मल्टीप्लाई में ना है, मैं प्लस में समझ बैठा था। मल्टीप्लाई में देखो इसको मैं लिखने का तरीका क्या था कि छियासठ गुना मैं बीस करता हूँ, छियासठ गुना बीस करता और प्लस में छियासठ गुना चार करता, यानी कि हम यहाँ से क्या करते हैं इसको तोड़ दिए दो पार्ट में। तो जब तोड़ दिया तो छियासठ गुना छियासठ में यहाँ से दोनों में कॉमन है तो यहाँ से छियासठ में कॉमन ले सकता हूँ और इसमें बीस है और इसमें चार है, बीस प्लस चार में मैं क्या कॉमन ले सकता हूँ, चार कॉमन ले सकता हूँ। तो छियासठ इंटू फोर हो जाएगा, ये क्या होता है पाँच प्लस एक, तो कितना हो जाएगा छः चौका चौबीस, छः चौका चौबीस दो छब्बीस इंटू छः। तो इस पूरे पोर्शन को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ। अगर इसको मैं एक सौ दो से ऐसे डिवाइड करूँगा, एक सौ दो से डिवाइड करूँगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई दो सौ चार आएगा, दो बार में नहीं जाएगा। तो हम अगर चौंसठ में से चार को माइनस करेंगे तो कितना आएगा साठ, और साठ गुना हम छः करेंगे कितना हो जाएगा तीन सौ साठ। अगेन तीन सौ साठ को एक सौ दो से डिवाइड करोगे आप, मैं पूरा लिख देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन हो। जब आप करोगे ना तो थोड़ा जल्दी करोगे, और मैं समझा रहा हूँ तो टाइम लग रहा है भाई, जाहिर सी बात है समझाऊंगा तो टाइम लगेगा ही। और जब आप करोगे तो ऐसा नहीं कि समय नहीं लगेगा भाई, समय तो लगेगा, मैं इसमें ये नहीं कहूँगा कि आपको समय नहीं लगेगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिएगा, अगर मैं यहाँ पर देखूँ दोनों में से क्या कॉमन ले सकता हूँ कि सिक्सटी सिक्स यहाँ से कॉमन ले सकता हूँ, यहाँ पर क्या बचा बीस और प्लस में चार। अब इसमें से भी मैं क्या कॉमन ले सकता हूँ, चार कॉमन ले सकता हूँ। जब मैं चार कॉमन लूँगा तो यहाँ पर क्या बचेगा पाँच, पाँच चौका बीस, पाँच, और यहाँ से चार में से एक चला जाएगा, एक बचेगा। तो यहाँ पर छः चौका चौबीस, छः चौका चौबीस तो छब्बीस और इंटू यहाँ पर क्या बचा छः। अब इसे हम एक सौ दो से डिवाइड कर देते हैं। जब एक सौ दो से डिवाइड करूँगा तो दो सौ चार को एक सौ दो से डिवाइड करूँगा तो कितना बचेगा यहाँ पर शेषफल साठ बचेगा, और फिर साठ गुना छः करेंगे कितना हो जाएगा तीन सौ साठ, कितना हो जाएगा भाई तीन सौ साठ। फिर एक सौ दो से मैं डिवाइड करूँगा तो फिर एक सौ दो को मैं कितने बार ले जाऊँगा, छः बार ले जाऊँगा, तीन बार ले जाऊँगा, तो यह हो जाएगा तीन, तीन सौ छः हो जाएगा। यानी कि हम तीन सौ साठ में से तीन सौ छः को माइनस करेंगे कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी फोर। तो जो यहाँ पर रिमाइंडर बचा ना, यहाँ पर कितना बचा भाई फिफ्टी फोर बचा। कैसे बचा ये पूरी कहानी मैं यहाँ से मैंने आपको बता दिया। उसी तरीके से यहाँ पर तो हम पच्चीस से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, पच्चीस तीन पचहत्तर और पच्चीस और सात कितना होता है भाई सात पाँच बारह बत्तीस तीन सौ पच्चीस। और यहाँ से मैं इसको तीन बार में ले जाऊँगा तो कितना हो जाएगा आपका तीन सौ छः, पच्चीस में से हम तीन सौ छः को माइनस करने कितना हो जाएगा आपका उन्नीस। तो जो यहाँ पर आपका रिमाइंडर बचेगा भाई यहाँ पर उन्नीस बचेगा, कितना बचेगा भाई उन्नीस, ठीक है। अब देखो अब जो आसान है यहाँ पर भी ये चीज़ें आसान है तो इसको भी हमें कैलकुलेट कर सकते हैं। पंद्रह सात कितना होता है एक सौ पाँच के पाँच दस पंद्रह उन्नीस तीस दस चालीस चार सौ पाँच। अगर इसको मैं एक सौ दो से डिवाइड करूँगा तो चार बार ले जाऊँगा, जाहिर सी बात है, नहीं चार बार नहीं ले जा सकता क्योंकि ये चार सौ आठ हो जाएगा, ठीक है। या फिर मैं चार बार भी ले जा ले जाऊँगा तो कितना हो जाएगा माइनस का थ्री रिमाइंडर बचेगा भाई।
माइनस का थ्री रिमाइंडर बचेगा, कितना बचेगा? माइनस का थ्री। फिर अगर माइनस में आप कन्फ्यूजन होगा तो यहाँ से प्लस का रिमाइंडर ले सकते हो। प्लस का रिमाइंडर लेने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, 102 में से माइनस का तीन माइनस करेंगे तो यहाँ पर क्या जाएगा, निन्यानवे। तो प्लस का रिमाइंडर कितना आ जाएगा आपका, निन्यानवे आ जाएगा यहाँ पर। अब देखो इसमें इसको फैक्टर कर लो, अगर ज़्यादा क्रिटिकल हो रहा है तो फैक्टर करोगे। देखो भाई अगर मैं इसका फैक्टर क्या कर सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ कि चौंसठ, उसी तरीके से मैं इसको भी लिख सकता हूँ कि चौंसठ गुना बीस प्लस में चौंसठ गुना छः लिख सकता हूँ। अब दोनों में से हम चौंसठ तक कॉमन लेंगे और उनमें से दो भी कॉमन ले सकते हैं, यानी कि टोटल 128 में यहाँ से कॉमन ले सकता हूँ। यहाँ पर दो कॉमन लेंगे तो दस बचेगा, यहाँ पर तीन बचेगा, यानी कि दस गुना तीन तेरह हो गया। मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ वन हंड्रेड एंड टू। अब इसको हमें मैं ले जाऊँगा किस किस के बारे में भाई, ठीक है। अगर मैं इसको एक सौ अट्ठाईस से डिवाइड करूँगा तो यहाँ पर जो रिमाइंडर आएगा कितना भाई, कितना आएगा, यहाँ पर आ जाएगा छब्बीस और इंटू तेरह, छब्बीस इंटू तेरह आ जाएगा ना, छब्बीस इंटू क्या आ जाएगा भाई, तेरह आ जाएगा। अब यहाँ से देखो भाई, अब या तो इसको मल्टीप्लाई कर लो या तो अगेन आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। अगर इसका मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, तेरह छः अठहत्तर और तेरह दूनी का छब्बीस, छब्बीस और सात सात छः तेरह, यानी कि तैंतीस बटे एक सौ दो। अब इसको क्या अब कितने बार में, तीन बार में ले जाओगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, तीन सौ अड़तीस में से हम छः माइनस कर देंगे सिर्फ। जब छः माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर बत्तीस। तो यहाँ पर जो रिमाइंडर आएगा टोटल कितना आएगा, बत्तीस आएगा। अब सबको जोड़ दो आप, इसको, इसको और इसको, ठीक है। जब हम इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, नौ पाँच नौ चार तेरह और पाँच और एक छः, छः एक सात, प्लस में बत्तीस, इसको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच, तीन दो पाँच और हो जाएगा सात और तीन दस, और प्लस में प्लस का रिमाइंडर कितना है, नाइन्टी नाइन आया है। तो नौ पाँच चौदह, नौ एक दस और एक एक दो, तो टोटल रिमाइंडर कितना आया, दो सौ चार आया। और हमें भाग किससे लगाना भाई, एक सौ दो से लगाना। अभी रिमाइंडर मैंने आपको बताया ना कि रिमाइंडर में क्या होता है कि जो ऊपर वाली वैल्यू अगर एक बटे दो है तो हमेशा अगर ए रिमाइंडर है, एक से ही एक बटे दो है तो एक यहाँ पर रिमाइंडर है, तो ये रिमाइंडर हमेशा इस वैल्यू से कम होगी जिससे हम भाग लगा रहे हैं। तो रिमाइंडर ऊपर हो गया दो सौ चार, नीचे कितना है वैल्यू, हमें भाग लगाना है एक सौ दो से। अब ये तो वैल्यू कट जाएगी ना, दो सौ चार एक सौ दो से कट जाएगा, तो रिमाइंडर क्या है, जीरो। तो जीरो जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हालांकि ये क्वेश्चन भाई कैलकुलेटिव था, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर आपके पास इसके इसका कोई शॉर्ट तरीका है तब बता सकते हो, ठीक है, हमें भी बता सकते हो। अदरवाइज आप जब आप इस क्वेश्चन को करोगे तो मैं यहाँ एक्सपेक्ट करूँगा कि दो मिनट या फिर वन पॉइंट फाइव मिनट में आप कर सकोगे, ठीक है। दो मिनट या डेढ़ मिनट के अंतराल में इस क्वेश्चन को आप कर पाओगे। और जाहिर सी बात है कि एग्जाम में सारे क्वेश्चन इतने कैलकुलेटिव होते नहीं है, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं ना भाई जो दस सेकंड में भी बन जाते हैं। मजाक में मैं नहीं कर रहा हूँ, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन में कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे, पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो दस सेकंड या से पंद्रह सेकंड के बीच में बन जाते हैं, ठीक है भाई। तो ऐसा अगर क्वेश्चन एक कैलकुलेटिव भी मिल गया तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे।
तो मुझे उम्मीद है कि क्वेश्चन जो मैंने आपको बताने का प्रयास किया, समझाने का प्रयास किया कि कैसे फैक्टर करके कैलकुलेशन को और आसान करोगे, वो चीज़ आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अदरवाइज अगर आपके, आपके पास 24 का क्यू याद है, 25 का क्यू याद है, 26 का क्यू याद है, 27 का क्यू याद है, तो बहुत अच्छी बात है। डायरेक्ट आप जोड़कर 102 से डिवाइड करके भी देख सकते थे। नहीं याद है तो भाई आपको इस तरीके से करना होगा।